आपने कहा है कि कोई खुद से या आपकी मदद से अपने जीवन की गांठों को सुलझा सकता है, तो इन्हें सुलझाने के लिए हमें क्या करना होगा?
सबसे पहले आप इतने उलझे हुए क्यों हैं? आप खुद में गांठें क्यों लगा रहे हैं? आखिरकार आपके पास जीवन का एक ही धागा है। आप इस एक धागे में इतनी गांठें क्यों लगा रहे हैं? देखिए,
The two ends
जीवन के दो सिरे फिक्स हैं। अगर आप जीवन को एक धागे की तरह देखें तो इसके दो सिरे फिक्स हैं, जन्म और मृत्यु।
the two ends
मुझे बताइए, आप उस धागे में गांठ कैसे लगा सकते हैं जो दो सिरों पर फिक्स है? आप वास्तव में बहुत अनुभवी होंगे, एक तरह से गांठ लगाने में बहुत पारंगत। अगर धागे के सिरे फिक्स ना हो तो आप इसमें गांठ लगा सकते हैं। अगर धागे के दोनों सिरे फिक्स हैं, आप गांठ कैसे लगाएंगे? जब आप गांठ लगाने में इतने कुशल हैं तो क्या किया जाए? गांठ लगाना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है जब धागे के दोनों सिरे फिक्स हों। क्या ये फिक्स हैं? ये फिक्स हैं कि नहीं? जन्म और मृत्यु में ये फिक्स हैं, है कि नहीं? तो आप गांठ कैसे लगा सकते हैं? हो सकता है गांठ लगी ही ना हो। जीवन में गांठ नहीं है। ये इस तरह है कि आपके भीतर भयानक तरह की असुरक्षा की भावना की वजह से
within you,
बड़ी भयानक मात्रा का दिमाग में हिसाब किताब चल रहा है।
as it in your mind,
इस हिसाब की वजह से हर तरफ गांठें दिखती हैं।
calculations, it looks
नहीं नहीं नहीं, मेरे कर्मों का क्या? कर्म भी वही बकवास है।
karma is also the same nonsense.
ये सब एक पल में सही किया जा सकता है अगर आप चाहें तो, क्योंकि दोनों सिरे फिक्स हैं।
Straightened out in a moment because both
आप एक दिन जन्मे थे, आप एक दिन मर जाएंगे।
The in-between
ये बीच के कुछ दिन क्या बड़ी बात है।
big deal.
अगर आप यहां बेफिक्री के भाव से रहें। वैसे भी धागा मृत्यु पर फिक्स है, इसे वहां से हटाकर कहीं और रखने की कोई संभावना नहीं है। कैसे भी जीवन इसी तरह जाएगा। तो क्या करना है? बस पूरी तरह से जीना है, बस इतना ही है। जितनी ज्यादा तीव्रता से हो सके। अगर ये तीव्रता होनी है, अगर इसे लाना है, अगर आपको एहसास हो जाए कि दोनों सिरे फिक्स हैं, आपके पास केवल यही बीच के दिन हैं,
And all your ideas of gaining and losing are just silly nonsense in your head. If you understand this, you will ease, you will just ease off.
और खोने और पाने की सोच बस आपके दिमाग की कोरी बकवास है। अगर आप ये समझ लेते हैं तो आप सहज हो जाएंगे। जब आप एकदम सहज हो जाते हैं, लोगों ने हमेशा सहजता को आलस समझा है। नहीं, जो सहज है केवल वही तीव्रता से काम करने में सक्षम है, क्योंकि आराम ही काम करने का आधार है। जो खुद के भीतर लगातार आराम की स्थिति में है वही लगातार काम कर सकता है।
One who
जो एक समय आराम करता है, दूसरे समय काम करता है, वो हमेशा काम से थक जाता है। तो मैं सहजता की बात कर रहा हूं, आलस की नहीं।
lethargy,
मैं सहजता की बात कर रहा हूं, जो कि जीवन है। जीवन सहज ही है, केवल दिमाग एक तनाव में रहता है। तनाव इसलिए आया है क्योंकि दिमाग जीवन की दिशा में नहीं है। आप खुद का संसार बनाकर उसमें रहने की कोशिश कर रहे हैं जिसका अस्तित्व ही नहीं है। आप सृष्टिकर्ता के संसार में नहीं रहना चाह रहे हैं। आप खुद की दुनिया बना रहे हैं और हर समय उसे बनाकर रखने की कोशिश कर रहे हैं। अरे ये तो ये तो बहुत बड़ी यातना है। हर तरह की झूठी चीज बनाने की कोशिश करना और उन्हें पकड़ कर रखना, मुझे लगता है हमें आपको एक अभ्यास देना चाहिए।
मैं नहीं चाहता कि किचन में बर्तनों में गड्ढे पड़ जाएं, नहीं तो मैं उन्हें ग्लास और बर्तन लाने को कहता। आप पच्चीस बर्तन हाथ में पकड़ने की कोशिश करिए, इन्हें ऊपर रखिए और चलिए और देखिए आपको क्या होता है। और खासकर जब बर्तन असल में है ही नहीं, आपको इन्हें बनाना है और ऊपर रखना है, गिरने नहीं देना है। जब ये नीचे गिरकर टूट जाएं तो आपको रोना है, कष्ट झेलना है। जब आपको बिना अस्तित्व वाली चीजों से पूरा ड्रामा बनाना पड़े तो इसे तनाव कहते हैं। यह असली तनाव है और आप यही कर रहे हैं। गांठें मनगढ़ंत हैं, गांठें सुलझाना भी मनगढ़ंत है। जब हम कहते हैं ध्यान करो, हमने आपको बताया सारी बकवास बंद करके बस यूं ही बैठ जाइए। कम से कम कुछ देर के लिए चीजों को रोक दीजिए। वहां ध्यान में भी आप गांठों को सुलझाना चाहते हैं और आप मुझे भी साझेदार बनाना चाहते हैं इस बेवकूफ़ी वाले काम में। कल भारत का बजट आया था तो मैंने सोचा देखते हैं बजट में क्या हो रहा है, क्या उन्होंने योग पर कोई टैक्स राहत दी है। तो मैंने टीवी चलाया, देखना चाहता था कि बजट में क्या चल रहा है। और जब मैंने टीवी खोला, एक विज्ञापन आ रहा था। इसका नाम बबलू या ऐसा ही कुछ था। प्रोडक्ट का नाम बबलू था। बबलू एक लिक्विड गम है, च्युइंग गम, ओके, चबाने वाले गम की तरह। आप अपने दांतों को साफ रखने और खुशबू के लिए इसे चाहते हैं या जो भी हो, ये लिक्विड होता है, इसे बबलू कहते हैं और आप इससे बुलबुले फुला सकते हैं।
So this Babalu ad is uh, an animation and this cartoon character comes and
तो ये बबलू विज्ञापन एक एनिमेशन है और ये कार्टून कैरेक्टर आता है और लिक्विड को मुंह में डालने की जगह शीशे पर लगाता है और ये शीशे से नीचे गिरता है। फिर से शीशे पर डालता है, शीशे में देखते हुए ये मुंह में डालता है और ये गिर जाता है। तब उसे एहसास होता है, वो ठीक से करता है और मुंह में डालता है और बड़े बुलबुले बनते हैं और जो भी है। ये एक विज्ञापन है। मैं सोच रहा था कि पूरी दुनिया ऐसी ही है। अगर आप शीशे में छवि को खाना खिलाने की कोशिश करते हैं, आप जानते हैं, अगर आप शीशे में छवि से बात करने की कोशिश करते हैं, अगर आप शीशे की छवि के साथ कुछ भी करने की कोशिश करते हैं, तो ये बस समय की बर्बादी है, और खासकर अगर शीशा ठीक ना हो तो।
ये एक बहुत बड़ी बकवास है। अभी बस यही सब हो रहा है। आपके दिमाग के शीशे की छवि में जो कुछ भी हो रहा है,
Mirror of your mind,
हर तरह की छवियां आप बनाते हैं और उनसे लगातार खेलते रहते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं सृष्टिकर्ता की सृष्टि में आपने कभी दिलचस्पी ली ही नहीं। कहीं ना कहीं आप इतने बड़े अहंकारी हैं
you are so horribly egoistic that you believe that you will create one day something
कि आपको लगता है कि एक दिन आप इस सृष्टि से भी बड़ी, इस सृष्टि से भी ज्यादा दिलचस्प चीज बना देंगे।
more interesting
और यही आपका दुख है, यही आपका नुकसान है, यही आपकी गांठ है। अगर आप कष्ट ना सहें, मतलब जीवन सही नहीं है, आपको भुगतना ही पड़ेगा। जो इतनी बड़ी, विशाल और इतनी सुंदर भव्य सृष्टि को अनदेखा कर पाने में सक्षम हो, अगर वो ना भुगते तो जीवन का औचित्य ही क्या रह जाएगा? उन्हें भुगतना ही होगा। आपके कष्ट किसी चीज की वजह से नहीं हो रहे हैं, आपकी गांठें किसी चीज की वजह से नहीं हो रही हैं। ये हैं क्योंकि आप अपनी खुद की दुनिया में बहुत व्यस्त हैं। आप सृष्टिकर्ता की दुनिया को नहीं देख पा रहे हैं, कोई और वजह नहीं है। और आप इसमें मेरी साझेदारी की तो बात ही मत कीजिए।
business.
मैं ये खेल नहीं खेलूंगा।
That's your nonsensical business.
ये आपका बकवास काम है, मेरा कुछ और काम है।
My business is something else.
मेरा काम सृष्टिकर्ता की दुनिया से है। मेरे लिए ये अच्छी है। ये अच्छी ही नहीं है, ये बहुत अच्छी है। मैं अपनी खुद की दुनिया बनाने में व्यस्त नहीं हूं। मुझे लगता है अपने सिर में कुछ नया बनाना बेवकूफ़ी है, इसलिए मैं कुछ नहीं करता हूं। मेरे दिमाग को बेचा जा सकता है क्योंकि इसका प्रयोग ही नहीं हुआ है। इसने ओवर टाइम करके खुद को खराब नहीं किया है, इसका इस्तेमाल नहीं हुआ है। मैं इसे बहुत कम इस्तेमाल करता हूं, सिर्फ जब इसकी जरूरत हो, बस उतना ही।
Fresh.
एकदम नया, पुराना मॉडल पर एकदम नया। तो आप और आपकी गांठें, कोई गांठें नहीं हैं क्योंकि धागे के दोनों सिरे फिक्स हैं। इनमें गांठ कैसे पड़ सकती है? अगर एक सिरा खुला होता तो गांठ पड़ सकती थी। दोनों सिरे फिक्स हैं, गांठ की कोई संभावना नहीं है।